हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो। चैनल पे तुम लोग को लाइक का बटन दिख रहा होगा, उसे दबा देना, वीडियो को शेयर कर देना और हाँ, वीडियो पे सब्सक्राइब ध्यान से कर लेना। अब आ जाते हैं अपन लोग सीधा पिछले एपिसोड पे और बात करेंगे पिछले एपिसोड की कि उसमें क्या हुआ था। मेरे अकॉर्डिंग पिछला एपिसोड काफ़ी शानदार था और मुझे लगता है कि तुम लोग को भी पसंद आया ही होगा। हमने देखा हुआ होता है कि जोयान ने तियानजू पिलर हासिल कर लिया था और इसके बाद वो जगह छोड़ दी थी। बाहर आने के बाद जोयान ने तियाने को बुलाया हुआ होता है। तियाने उस बॉडी को लेने के लिए तैयार नहीं था जो जोयान उसे दे रहा था, लेकिन आखिरकार जोयान उससे मिन्नतें करता है, रिक्वेस्ट करता है और कहता है भाई ये बॉडी रख ले यार, मेरे लिए तेरी तरफ से गिफ्ट है, तो इस बॉडी को स्ट्रॉन्ग करो, मुझे वापस लौटा देना। जो देखकर तियाने तुरंत ही कहता है ठीक है, मैं बॉडी तो रख लेता हूँ क्योंकि तूने ये कहा है कि मैं महाशक्तिशाली इकलौता मॉन्स्टर राजा किंग हूँ जो सबसे ताकतवर हूँ, लेकिन मुझे तुझसे नफरत है, बट क्योंकि अब तू मेरी चापलूसी कर रहा है मुझे ये पसंद आ रहा है। साथ ही मैं तुझे ये पावरफुल, हालांकि ये बॉडी काफ़ी बाहियात है, मैं तुझे ये पावरफुल करके लौटा दूंगा। जिसके बाद एतियान उस बॉडी के अंदर जाता है। बॉडी में जो क्या नाम था ये साला, सोलीटर किंग होता है, उसके बाल पर्पल कलर के हो जाते हैं, आंखें अचानक ही डार्क हो जाती हैं और फोरहेड पर ब्राउन कलर का एक पर्पल कलर का एक मार्क दिखाई देता है। यानी कि एतियान की जो फिजिकल थी बॉडी या चीज़ें वो पूरी तरीके से बदल चुकी थी अपेयरेंस। जिसके बाद एथियान अपने हाथ से एक क्रैक करता है एरिया और उसमें अपने द्वारा रिफाइन की गई सभी पपेट्स को फेंक देता है। कहता है मैं तुम लोग को बाद में अच्छे से ट्रेन करूंगा। देन जो यान वहां से ऑर्डर का यूज करके बाहर आ जाता है। बाहर आते ही जॉन की फिगर दिखाई देती है कंपस पे। कंपस पे आते ही जो यान डिजायर के सामने होता है, बाकी सभी लोग कंपस में होते हैं। देन हम देखते हैं डिजायर जॉन से पूछती है कि तुम मेरी मदद कैसे करोगे। जो देखकर जॉन कहता है सीधी सी बात है, मैं तेरी मदद करने को तैयार हूँ, लेकिन सबसे पहले तुम्हें मुझे पचास हजार गॉड इमॉर्टल लेवल के वॉरियर्स देने होंगे और टेन परसेंट में से दस में से तीन पार्ट ऑफ पावर और एनर्जी देनी होगी, यानी रिसोर्सेज अपने ग्रेट वर्ल्ड के, एशियंट वर्ल्ड के। जो देखकर डिजायर ने जॉन को इमीडिएटली तो कोई रिप्लाई नहीं दिया था, बट उसने जॉन को वापस भेज दिया था। दोस्तों हम देखते हैं लुया जॉन को यहाँ हैरेस कर रहा होता है क्योंकि एतियान चला गया था और जॉन ने भी कहा था कि मैं भी जा रहा हूँ, लेकिन तभी युआन जॉन की अप्रिसिएट करते हुए कहती है हाँ हाँ बिल्कुल, कोई तुम्हें कुछ नहीं बोलेगा। उसने लुया की लंका लगा दी होती है, जॉन को अपना कंपस दे दिया होता है, जेट टोकन दे दिया होता है, कहता है कभी भी प्रॉब्लम हो मुझे याद कर लेना। जिसके बाद जॉन उससे कंपस में बैठकर दूर की तरफ जाने लगता है। एपिसोड मैंने वहीं एंड किया था, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से जहां पे जो यान अपने स्पिरिचुअल गार्डन में होता है और सोच रहा होता है कि इन हर्ब्स को फुल्ली मैच्योर कर लिया गया और अब इन्हें रिफाइन किया जा सकता है। हालांकि जॉन अभी भी तियानलिंग पॉइजन ब्रेकिंग पिल के इंग्रेडिएंट्स को नहीं तोड़ता क्योंकि उसे अभी उस पिल को रिफाइन करने की जरूरत थी नहीं, बल्कि जॉन अभी भी गॉड मॉन्स्टर बॉडी पिल को रिफाइन करना चाहता था जिसमें ओरिजिन गॉड के ब्लड की जरूरत थी और जॉन उसे रिफाइन करना शुरू भी कर देता है। साथ ही क्योंकि जॉन पिछली बार ये पिल रिफाइन कर चुका था, इसीलिए इस बार जॉन को यह पिल रिफाइन करते हुए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। साथ ही इस पिल के मेन इंग्रेडिएंट के तौर पर जो ओरिजिन गॉड ब्लड था वो जॉन ने अपना ही ब्लड यूज किया था और क्योंकि जॉन का ओरिजिन गॉड ब्लड काफी ज्यादा प्योर और स्ट्रॉन्ग ब्लड था इसीलिए जो यान की बॉडी के उस ब्लड के कारण पिल और भी ज्यादा प्योर बन रही थी। दूसरी तरफ वाइड में फ्लेम की एक लकीर बढ़ती हुई दिखाई दे रही होती है। युआन द्वारा दी गई जेट स्लिप को देखते हुए, आई मीन मैप को देखते हुए, जुआन अभी भी सैन पपेट सेक्ट से कुछ दूरी पर था, जिसे जुआन फिलहाल तो ढूंढ रहा होता है। लेकिन इस टाइम के दौरान जो यान को पिल रिफाइन करने का पर्याप्त टाइम मिल गया था। डिवाइन मॉन्स्टर बॉडी पिल को रिफाइन करने के अलावा युआन द्वारा दी गई nine yang two dragon pill को भी जुआन ने रिफाइन किया होता है। यहाँ की लिउ द्वारा दी गई poison breaking pill, I mean poison pill भी होती है, बट जुआन ने कभी भी उसे जेट से बाहर नहीं निकाला था। यहाँ पे जुआन ने केवल नंबर फोर द्वारा दी गई nine yang two dragon pill और कुई द्वारा दी गई बॉडी रिफाइन पिल को ही रिफाइन कर रहा होता है, क्योंकि आखिरकार इन पिल्स को जोएन नंबर सेवन के साथ एक्सचेंज कर सकता था। एहसानों के बदले वो चीजों को ले सकता था और कुछ अपने जरूरत की रिसोर्सेस। और अब जब जोयान को इन चीजों की जरूरत है जिनका एहसानों से ज्यादा एक्सचेंज किया जा सकता है, दूसरी तरफ सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है सैंड पपेट सेक्ट, जहां पे लोहे के ताले में अनगिनत कॉफिन एक साथ जुड़े हुए होते हैं और इन कॉफिन्स के नीचे एक अजीब से आकार का ताला लटका हुआ होता है। यह जो ताला होता है यह एक बड़ी सी खोपड़ी की तरह होता है और चारों ओर से गुजरने वाली जो फिगर्स होती हैं या तो स्ट्रांग होती हैं या फिर इस कॉफिन में पालथी मारकर बैठी हुई होती हैं या फिर वो अपने पीछे इस कॉफिन को लेकर जा रही होती है। और यहाँ पे जितने भी फिगर्स होती हैं सभी के पास अपने कॉफिन थे और सभी कॉफिन लेके जा रही होती हैं। साथ यहाँ पे सभी लोग एक जगह पर इकट्ठा होते हैं जहाँ पर एक एल्टर होता है और इसमें खून का समंदर भरा हुआ होता है जिसमें एक ब्लड रेड कॉफिन तैर रहा होता है। एल्टर के चारों ओर सात या आठ फिगर क्रॉस लेग करके बैठी हुई होती है और उनके हाथों के जो हैंड प्रिंट साइन होते हैं वो काफी मिस्टीरियस होते हैं, जैसे कि वो एक ही कॉफिन को रिफाइन कर रहे हों। जहाँ पे एक बंदा तुरंत कहता है इस बंदे की बॉडी के अंदर वास्तव में वाइल्ड एनर्जी समाहित है, अगर हम इसे सक्सेसफुली रिफाइन करके एक अच्छा पपेट बना सकते हैं तो निश्चित तौर पर यह डिवाइन डिवाइन पपेट लेवल तक भी पहुंच सकता है और हर एक पपेट में पपेट टेम्परर बन जाएगा। साथ ही जब हमने इसकी खोज की थी तो हमने पहले से इसके अंदर एक डेमोनिक पॉइजन डाल दिया है जिसने इसका फिर से बंद कर दिया। साथ ही लाखों लोगों को मारने के बाद आखिरकार इसको हम लोगों ने सप्रेस कर ही दिया था, लेकिन हमने काफी लोगों को खोया। साथ ही ये डेमन सोल वास्तव में इसके दिमाग को खोने के लिए पर्याप्त थी। अब उसे एक डिवाइन पपेट के तौर पर ट्रेन करने का सबसे अच्छा टाइम है और अगर हम इसे सक्सेसफुली रिफाइन करते हैं तो हम इसे अपने सेक्ट के टॉप टेन में से एक जरूर बना पाएंगे। इस ग्रुप का जो लीडर होता है वो बोल रहा होता है और आसपास के जो लोग होते हैं वो संकोच नहीं कर रहे होते, यहाँ तक कि उनके पीछे कॉफिन से एक के बाद एक बोन्स, ब्लड और हर एक चीज खींची जा रही होती है। यहाँ तक कि कॉफिन से बाहर आने वाली पतली फिगर्स सफेद फॉग में बदल रही होती हैं और थोड़ी देर के बाद वो नॉर्मल दिखने वाले ह्यूमन बॉडी में लौट आ रही होती हैं। ये जितने भी फिगर कॉफिन से निकली हुई होती हैं सभी बिना किसी हिचकिचाहट के इस ब्लड एल्टर के बीच में कूद चुकी होती है और जैसे ही इन्होंने ब्लड एल्टर के ब्लड को छुआ होता है तो ये मैग्मा की तरह मेल्ट होने लगती हैं और पूरे के पूरे एल्टर में ये खून से लथपथ होती हैं, जिससे ये जो कॉफिन होता है कांपने लगा होता है, मानो जैसे कॉफिन के अंदर का जो पर्सन है वो बाहर निकलने वाला हो। कई लोग तुरंत ही एक्शन लेते हैं और लगातार इस कॉफिन को दबाते हुए बंद कर रहे होते हैं।
यहाँ तक कि उन्होंने तुरंत ही क्रूअल जानवरों की एक धीमी सी दहाड़ सुनी होती है। जब उन्होंने ये आवाज़ सुनी तो वो पर्सन जो यहाँ पे इसे लीड कर रहा होता है उसका चेहरा काला और सफ़ेद हो गया होता है और वो पागलों की तरह हंसते हुए कहता है, हो गया, ये हो गया, ये निश्चित तौर पर मेरी सबसे स्ट्रॉन्ग गॉड पपेट बन जाएगी। इस आदमी की जो हंसी होती है बेहद वाइल्ड होती है, जो चारों तरफ गूंज रही होती है। लेकिन इस समय जैसे ही जोयान पास आ रहा होता है उसके दिमाग में कुछ अलग अलग इमेजेस आ रही होती हैं। उसकी आंखों के सामने खून होता है। जूची के क्लोन की लाइफ पावर तेजी से खत्म हो रही होती है, जो देखकर जोयान कहता है बहुत देर हो चुकी है। जोयान यहाँ पे थोड़ा सा नाराजगी भी जताता है, लेकिन इस सिचुएशन में उसके पास करने के लिए कुछ भी नहीं था। वो केवल अपनी पिल रिफाइनमेंट पर ही फोकस कर सकता था, क्योंकि अगर जोयान चाहे तो भी वो उस जगह पर जूची को बचाने के लिए अभी नहीं पहुंच सकता। हालांकि जोयान अपनी पूरी स्पीड के साथ भाग रहा था, लेकिन जूची के साथ चाहे जो कुछ भी हुआ हो, जब तक वो जिंदा है तो जूची के क्लोन के लक से वो आसानी से नहीं मरेगा। आखिरकार वो भी यो हाइनेस के रीइंकार्नेशंस में से एक है, इसीलिए अच्छा हो या बुरा, ये सब उसके लाइफ के लक का एक पार्ट है और ये ठीक है क्योंकि जोयान ये जानता है। इसीलिए जोयान ने जूची के क्लोन को कभी भी नाइन कॉफिन के अंदर सील नहीं किया, बल्कि उसे सीधा ही खुला छोड़ दिया था ताकि यह खतरे की तलाश करे, अपनी डेस्टिनी को खुद ढूंढे और खुद स्ट्रांग बने। जूची के क्लोन के फायदे और नुकसान उसके अपने थे। जिसके बाद अननोन टाइम बीतने के बाद कंपस धीरे धीरे उससे एक स्ट्रॉन्ग मेडिसिनल स्मेल चारों तरफ निकलने लगती है। हालांकि जो ये स्मेल थी काफी ज्यादा प्यारी और शानदार होती है, लेकिन जो बादलों के ऊपर कंपस होता है ऐसा लग रहा होता है ये स्मेल उसके पीछे पीछे तैर रही है। साथ ही जैसे जैसे ये स्मेल बढ़ रही होती है इसने काफी सारे लोगों का ध्यान भी अट्रैक्ट किया था। हालांकि जो यान की पिल से जो चीजें सबसे पहले अट्रैक्ट हुई होती हैं वो कोई इंसान या मॉन्स्टर नहीं होता, बल्कि ये होते हैं डेमोनिक मच्छर, आई मीन मॉस्किटो। इनका पूरा का पूरा एक ग्रुप जिसमें लगभग सौ प्लस मच्छर होते हैं, सीधे ही जो यान का पीछा करने लगते हैं। ऐसी आवाज निकलते हुए यहाँ पे मच्छरों का एक बहुत बड़ा एरिया बन गया होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इनमें से हर एक मच्छर सैकड़ों फीट बड़ा था। यहाँ तक कि अगर इन्हें बड़े वॉइड के अंदर रखा जाता है तो दूर से देखने पर ये पूरे के पूरे एक ब्राउन क्लाउड की तरह दिख रहे थे। और अगर ये वास्तव में इतनी हाई क्वांटिटी के साथ आते हैं तो ये डेमोनिक मच्छर एम्परर इमॉर्टल लेवल के वॉरियर को कांपने पर मजबूर करने के लिए पर्याप्त थे। यहाँ तक कि इस लेवल के वॉरियर भी दूर ही रहेंगे और इन्हें भड़काने की हिम्मत नहीं करेंगे। साथ ही डेमोनिक मच्छरों के झुंड में बेहद तेज गति से जुआन का पीछा किया होता, हालांकि दूरी बहुत दूर थी। जुआन अपनी जर्नी को लेकर पहले से ही काफी ज्यादा फोकस और कंडेंस होता है। साथ ही उसे पहले से ही पता था कि कोई उसका पीछा कर रहा है। हालांकि जुआन को चिंता नहीं थी, बल्कि जुआन एकदम शांत दिख रहा होता क्योंकि जुआन ने जानबूझकर यह पिल रिफाइन करना जारी रखा था। क्योंकि अगर जोयान इनका ध्यान अट्रैक्ट नहीं करना चाहता तो क्या आप सभी को लगता है कि जॉन ऐसी छोटी सी और बेवकूफी भरी गलती करता? जॉन तुरंत ही कहता है मैं कुछ लालची लोगों को अट्रैक्ट करना चाहता हूँ, लेकिन मुझे इन डेमोनिक मॉस्किटोज का अट्रैक्ट होने की उम्मीद नहीं थी, लेकिन चाहे लोग हों या मॉन्स्टर, सभी एक जैसे ही होते हैं, इसीलिए उन सभी को गॉड पपेट सेक्ट को नष्ट करने के लिए मुझे फॉलो करना ही होगा। जॉन की आंखों के सामने अंधेरा होता है और उसने गॉड डेमन बॉडी पिल को रिफाइन करके जेट की बोतल में डाल दिया होता है। अब जॉन ने उनमें से एक पिल बना ली होती है जिसे कोई के साथ एक्सचेंज करना था, यानी कि जॉन के पास एक्सचेंज करने का एक मौका है। साथ ही जॉन के मन में बस एक ही विचार था और उसकी बॉडी के नीचे जो कंपास होता है अचानक ही अपनी स्पीड को बढ़ा देता है। लेकिन जॉन की जो स्पीड थी वो बिल्कुल परफेक्ट थी, ना तो तेज ना ही धीमी। साथ ही इससे उसके और मॉस्किटोज के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो ज्यादा दूर नहीं थी, लेकिन क्योंकि ये हो गया होता है तो उनके लिए पकड़ना इम्पॉसिबल था। साथ ही जॉन टाइम टाइम पर अपनी स्पीड को भी धीमा कर रहा था और पिल की स्मेल को भी छेड़ छोड़ रहा होता है ताकि ये जो डेमोनिक मॉन्स्टर मच्छर हैं ये उसका पीछा कंटिन्यू करते रहे। दूसरी तरफ सीन शिफ्ट होता है, हमें एक जगह दिखाई जाती है जहाँ पे एक बंदा तुरंत ही कह रहा होता होता है एंसेस्टर, ये लड़का इसने मुझे धमकाया था और मेरा सारा सामान छीन लिया, उसने आपके द्वारा दिया गया मुझे डेमोनिक गॉड सीलिंग कॉफिन भी छीन लिया। एंसेस्टर आपको मेरे लिए जस्टिस करना चाहिए। हालांकि वो सभी संपत्ति या रिसोर्सेज जो उसने चुराए वो मेरे लिए इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन सबसे कीमती चीज़ ये है कि सीनियर उसने मुझे आपके द्वारा दिया गया डेमोनिक गॉड कॉफिन चुरा लिया, तो क्या ये आपके लिए शर्म की बात नहीं है? चूतिया ये उनके लिए नहीं तेरे लिए शर्म की बात है। इस स्केलेटन स्टार के बाहर एक लंबा रेनबो बहुत तेज स्पीड के साथ दूर की तरफ भाग रहा होता है और एक पर्सन आया होता है और दूर से ही रोते हुए आ रहा होता है। उसकी रोने की आवाज ने आसपास के लोगों का ध्यान अट्रैक्ट कर लिया होता है। तभी सभी लोग तुरंत कहते हैं क्या वो सेकेंड एल्डर नहीं है? तो आखिरकार वो वापस कब आया और वो वापस क्यों आया? साथ ही सेकेंड एंसेस्टर हमेशा ही दबंगई से काम करता है, लेकिन जब उसे उससे ज़्यादा पावरफुल लोग मिलते हैं और उसे धमकाया जाता है तो वो हमेशा ही रोते हुए वापस आता है। और मुझे नहीं पता कि इस बार उसे फिर किसने धमकाया। यहाँ एंसेस्टर युआन की जो पावर है वो संदेह के परे है। साथ ही उसके पास जो डेमन पपेट है वो न केवल पावरफुल है बल्कि उसके सिक्योरिटी के लिए उसके एंसेस्टर द्वारा दिए गए काफी सारे प्रीशियस ट्रेजर भी हैं। और ये अभी भी अनबिलीवेबल है कि अभी भी ऐसे लोग हैं जो हमारे सेकंड एंसेस्टर को धमका सकते हैं। वेदी पर यानी अल्टर पर जो इंस्क्रिप्शंस लिखे हुए होते हैं उन इंस्क्रिप्शन के सामने बैठा हुआ एक फिगर युआन की तरफ देख रहा होता है, लेकिन उसकी आंखों में गुस्सा नहीं था बल्कि आंखें एकदम शांत होती है। वो तुरंत ही कहता है यान युआन, ग्रैंड ग्रेट ग्रैंड सन, आपके एंसेस्टर और मैं एक बहुत पावरफुल डिवाइन पपेट रिफाइन कर रहे हैं, तो आपको आना चाहिए और हमारी मदद करनी चाहिए। जब हम इसे रिफाइन करने में सक्सेसफुल हो जाएंगे तो हम उस पर्सन को मारने के लिए आपके साथ चलेंगे जिसने आपको परेशान किया, तो चलो आ जाओ। यह सुनकर तो युआन सिर हिलाते हुए आंसू पूछते हुए तुरंत ही खड़ा होता है और अल्टर के पास चला जाता है और हाथों से फॉर्मेशन बनाकर रिफाइनमेंट में शामिल हो जाता है। साथ ही वो तुरंत ही कहता है एंसेस्टर आपको वो पर्सन काफी पसंद आएगा, आप उससे भी पपेट के तौर पर रिफाइन कर सकते हैं। जो सुनकर एंसेस्टर तुरंत ही कहते ओह जो सुनकर यान युआन तुरंत स्माइल करते हुए जारी रखते हुए कहता है, ये र्यूमर है कि पहले से गायब हो चुका ओरिजिन गॉड क्लेन का वो मेंबर है, उसकी power nine star origin god level पर है। जैसे युआन ने ऐसा कहा था तो धारीदार चेहरे वाला जो पर्सन होता है अचानक ही अपनी आंखों को चौड़ा कर लेता है और यान युआन को सीरियसली देखता है। उसके चेहरे पर सदमे की एक झलक दिखाई दे रही होती है। वो तुरंत ही कहता है, यान युआन के ग्रेट ग्रैंडसन, क्या आप अपनी बात को लेकर सीरियस हैं? क्या आप कंफर्म है कि यह वही है? जो सुनकर यान युआन तुरंत ही रिस्पेक्टेडली ग्रीट करते हुए कहता है, हाँ मैं सच में बता रहा हूँ कि यह वही है। साथ ही यान युआन इस पर्सन से बात करते हुए काफी ज्यादा ओबीडिएंट होता है। वो तुरंत ही कहता है, एंसेस्टर मैंने उस पर्सन के खिलाफ फाइट भी की, साथ ही इसके अलावा उसके बगल में एक और ओरिजिन गॉड भी है, जिसका मतलब है कि कुल मिलाकर दो ओरिजिन गॉड हैं। लेकिन जिस पर्सन ने मुझे लूटा वो निश्चित तौर पर ज्यादा पावरफुल था। साथ ही पूर्वज के साथ यानी एंसेस्टर के साथ मैं सच बता रहा हूँ कि वो एकदम अलग पर्सन है। यान युआन जब ये कहता है तो वो अंत में चापलूसी करना नहीं भूलता कि उसके एंसेस्टर उसे जरूर पेल लेंगे। जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है, ओरिजिन गॉड क्लेन के दो नए मेंबर, हा हा यान युआन, ये तुम्हारा एक ग्रेट कंट्रीब्यूशन होगा, अगर हम उन्हें पकड़ सकते हैं तो मैं तुम्हें इनाम दूंगा, चलो बताओ वो कहाँ पर हैं। जो देखकर यान युआन तुरंत ही कहता है, उन्हें एशियन प्लेस में होना चाहिए, उन्हें अभी भी वहीं होना चाहिए, उन्हें थोड़ी देर के अंदर बाहर नहीं आना चाहिए। जो देखकर ये पर्सन तुरंत ही कहता है, ठीक है ठीक है, तो किसी भी चीज में जल्दबाजी मत करो, तुम्हें एक एक करके सब कुछ करना होगा जो कि अच्छा है। तो ये अंकुर भी एक अच्छा अंकुर है और अगर हम इसे दस हजार साल देते हैं तो ये भी डेड पपेट्स में से एक बनने में कैपेबल होगा जो काफी स्ट्रांग होगा। साथ ही धारीदार जो पर्सन होता है ये एकदम खुशी से झूम रहा होता है और उसके चेहरे पर एक सेटिस्फाइड स्माइल होती है। वो तुरंत ही कहता है, हमारे डिवाइन पपेट सेक्ट की डेस्टिनी आखिरकार आ गई। ओरिजिन गॉड डिवाइन पपेट के साथ कोई भी हमारे डिवाइन पपेट सेक्ट को भड़काने की हिम्मत नहीं करेगा। टाइम आने पर हम एक और हजार, फिर दस हजार, फिर एक लाख और ऐसे न जाने कितने पावरफुल पपेट रिफाइन करेंगे, जिसके बाद हमारी सैंड पपेट सेक्ट सबसे स्ट्रांग होगी। तभी यान युआन तुरंत ही कहता है, क्या मुझे इसके बारे में इंफॉर्मेशन डेमन एंसेस्टर को भी देनी चाहिए? यान युआन अभी भी थोड़ा सा टेंशन में होता है क्योंकि अगर कुछ भी ऊपर नीचे हुआ तो उनकी तो सीधा का सीधा जान चली जाएगी। जो देखकर वो अंदर तुरंत ही कहता है, बिल्कुल नहीं, मैं उन्हें अच्छी तरीके से जानता हूँ। एंसेस्टर दामो को नाराज करने की कोशिश बिल्कुल मत करो, क्योंकि अगर वो जागता है तो रुकने से पहले न जाने वो कितनी सारी डेमोनिक पपेट निकल जाएगा। इसलिए चलो रिफाइनमेंट फास्ट करो और इस कॉफिन को पूरी तरीके से सील कर दो। इस कॉफिन को सील करने और समाप्त करने के बाद हम एशियन प्लेस की तरफ जाएंगे। जो धारीदार पर्सन होता है उसकी आवाज एकदम सीरियस होती है और उसके हैंड प्रिंट साइन काफी तेजी से बदलने लगते हैं और निशानों की लेयर गिरने लगती है, जिससे कॉफिन टाइम टाइम पर हिलता रहता है। लेकिन इस कॉफिन के ऊपर का जो निशान था वो धीरे धीरे मेल्ट हो रहा था। ऐसा लग रहा था इस कॉफिन को सील करना बहुत मुश्किल है, लेकिन एक बार सक्सेसफुल होने पर यह काफी परफेक्ट सपोर्टर होगा। यहाँ पे धारीदार पर्सन एकदम एक्साइटेड हो रहा होता है क्योंकि ये जगह डिवाइन पपेट सेक्ट थी। साथ ही यान युआन यहाँ पे काफी सेफ महसूस कर रहा होता है क्योंकि जुआन ने उसे ग्रेट प्लेस के अंदर लूटा था। यहाँ तक कि उसने योंग डोंग को यानी चीमे के चूजे को अपने कॉफिन में बंद कर लिया था।
लेकिन फिर भी जॉन ने उसे लूटा और उसे भी आजाद कर दिया। जिसके बाद यान युआन ने तुरंत ही ग्रेट प्लेस को छोड़ दिया था और वापस चला आया था अपने एंसेस्टर से शिकायत करने के लिए। बेशक बदला लेने के लिए शिकायत दर्ज करने के अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह खबर देनी थी कि जोयान ओरिजिन गॉड क्लेन का मेंबर है, जो कि निश्चित तौर पर पपेट सेक्ट के लिए काफी यूजफुल होगा अगर उनकी बॉडी को रिफाइन किया जा सकता है, क्योंकि उनके पास जो डेड बॉडीज थी वो काफी लॉन्ग टाइम की थी, इसीलिए उन्हें पपेट के तौर पर रिफाइन नहीं किया जा सकता था। हालांकि ओरिजिन गॉड क्लेन के डेथ के बाद यहाँ तक कि जो लाशें उन्हें मिली वे भी बहुत लॉन्ग टाइम तक डेड थी, इसीलिए वो ओरिजिन गॉड की जो डेड बॉडीज थी उनके काम की नहीं थी। और अब एक पॉपुलर ओरिजिन गॉड क्लेन के जिंदा मेंबर के बारे में सुनकर ये लोग भला कैसे एक्साइटेड नहीं हो सकते थे, जो फिजिकली काफी ज्यादा पावरफुल होते थे। अगर उन्हें पपेट के तौर पर रिफाइन किया गया तो वो और कितने ज्यादा पावरफुल होंगे, इसकी इमेजिनेशन कर पाना भी अपने आप में मुश्किल था। जिसके बाद कॉफिन्स जो अनगिनत क्वांटिटी में यहाँ पे होते हैं, उनके बीच एक जायंट कॉफिन होता है जो सैकड़ों गुना से भी ज्यादा बड़ा था। और इस टाइम पे ये जो कॉफिन होता है अचानक ही कांपने लगता है, जिसके बाद इसका ढक्कन थोड़ा सा खुलता है और बंद हो गया होता है और एक पतला सा हाथ इसमें से फैलता है। ऐसा लगता है जैसे अनगिनत सालों के बाद ये जो हाथ है पूरी तरीके से सूख गया हो, लेकिन इसके अंदर का जो ग्लोरी होता है, जो ऑरा होता है और जो पावर होती है, इसे महसूस किया जा सकता था। वो तुरंत ही कहता है हमारे सेक्ट का ओरिजिन गॉड डिवाइन पपेट जब वो हमें मिला तो वो केवल एक डेड बॉडी थी, लेकिन एंसेस्टर ने सावधानी पूर्वक उसे काफी अच्छी तरीके से रिफाइन किया, उसे पर्याप्त एनर्जी और टाइम दिया, जिसके बाद उसकी बॉडी पे गोल्डन हेयर्स आ गए और वो golden divine golden puppet level तक पहुंच गया है। और ये उस लेवल से काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है जब ये अपने डेथ से पहले था। साथ ही मैं हिडन टेक्निक का यूज करते हुए इसकी पावर को भी उधार ले सकता हूँ, लेकिन अगर ये कोई जिंदा ओरिजिन गॉड है जिसका मैं यूज कर सकता हूँ तो ये और भी ज्यादा पावरफुल हो जाएगा। तब यान युआन तुरंत ही कहता है ओल्ड एंसेस्टर, आपको टाइम आने पर मुझे उसकी पावर को यूज करने के लिए जरूर ही देना होगा। आखिरकार मैंने आपको इतनी प्रीसियस इंफॉर्मेशन दी है। यान युआन इमेजिनेशन में भी नहीं सोच सकता था कि अगर जो यान को डिवाइन पपेट के तौर पर रिफाइन किया जा सकता है तो जॉन कितना स्ट्रांग होगा। और ये सोचते हुए उसके चेहरे के इंप्रेशन और भी ज्यादा क्रूअल हो गए होते हैं और चेहरे पर जो एक्साइटमेंट होता है वो हाई लेवल पर, जैसे वो सचमुच उस दिन का इंतजार कर रहा हो। तभी वो तुरंत ही यान युआन कहता है वो पर्सन अभी भी बहुत लापरवाह है, वो नहीं जानता कि किन लोगों को नाराज नहीं किया जा सकता। एक बार मेरे द्वारा गॉड पपेट के तौर पर उसे रिफाइन कर लिया जाए और हमारे सीनियर्स द्वारा उसे पकड़ लिया जाए, जिसके बाद वो हमारे पपेट सेक्ट का सिर्फ एक सर्वेंट और पपेट होगा, जिसे मैं अपने ऑर्डर्स के साथ जहां चाहे जो चाहे जैसा चाहे करा सकता हूँ। हा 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 इस टाइम पे ये बंदा और इसका एरोगेंस एकदम हाई लेवल पर होता है। इसका मानना था कि जो मैं सोच रहा हूँ वो हो चुका है। तभी अचानक सीन शिफ्ट होता है और हमें एक आवाज सुनाई देती है, वो क्या है? अजीब पॉइजनस मॉस्किटोज का इतना बड़ा ग्रुप कैसे हो सकता है? ऐसा लगता है जैसे कोई चीज है जो इन्हें यहाँ पे अट्रैक्ट कर रही है, लेकिन यह स्मेल क्या है? जो यान की जो पिल होती है उसने काफी सारे स्ट्रॉन्ग लोगों के ध्यान को तो अट्रैक्ट नहीं किया था क्योंकि ये एक लिमिटेड एरिया को ही कवर कर सकती थी, लेकिन ये जो मच्छर होते हैं इन्होंने एक बड़े एरिया को कवर कर रखा था जिसने ज्यादातर लोगों के ध्यान को अट्रैक्ट किया होता है। वो तुरंत ही कहते हैं ये तो एक पिल है, वास्तव में इतने पावरफुल मॉन्स्टर्स और मॉस्किटोज को अट्रैक्ट कर सकती है, तो आखिरकार वो पिल कितनी हाई लेवल की और स्ट्रॉन्ग होगी। साथ ही इन मॉस्किटोज के अलावा कुछ और भी फिगर होती है जो फॉलो करते हुए दिखाई दे रही होती हैं और डेमन मॉस्किटोज को पार कर लिया होता है और तेज स्पीड के साथ इस पिल का पीछा करना शुरू कर दिया होता है। जॉन भी ऑब्वियसली इनके ओरिजिन को समझ सकता था, लेकिन जॉन को पता था कि लोगों की ये जो क्वांटिटी है ये अभी भी पर्याप्त नहीं, और भी ज्यादा लोगों का होना और बेहतर होगा। जिसके बाद जॉन पुल को ड्रोन का ढक्कन ही खोल देता है। ढक्कन खोलते ही ढक्कन, आई I mean mean, जो ढक्कन लोग होते हैं वो इस पिल की स्मेल को महसूस कर सकते थे। ये पिल की स्मेल अब दूर तक जा रही होती है। साथ ही साथ यहाँ पे आसपास जो भी लोग होते हैं भले ही उन्हें पिल चाहिए हो ना चाहिए हो, लेकिन वो इस पिल की स्मेल के साथ अट्रैक्ट हो रहे होते हैं। और कुछ लोग तो क्यूरियस होकर इसका पीछा करना शुरू कर देते हैं, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ा कि उन्होंने कितनी स्पीड बढ़ाई, वो अभी भी जॉन को पकड़ नहीं पा रहे थे, यहाँ तक कि वो जॉन को देख भी नहीं सके होते। हालांकि कुछ लोग यहाँ पे पीछे भी हट चुके होते हैं, लेकिन बाकी के लोगों ने अभी तक आगे बढ़ना कंटिन्यू रखा होता है और देखते ही देखते और भी ज्यादा लोग वहां पे पीछा करना शुरू कर देते हैं। जॉन और ज्यादा बार तक पिल की स्मेल को छोड़ रहा होता, वो कंफर्म करना चाहता था कि ये जो लोग थे और ये जो मॉस्किटोज थे कभी भी उसका पीछा ना छोड़ें। साथ ही जोयान का जो मेन टारगेट था यानी डिवाइन पपेट सेक्ट, वहां पे जाने से पहले जोयान को उनके लिए एक अच्छे से सरप्राइज को तैयार करना था। आखिरकार जिसने भी उसके क्लोन को छुआ, जोयान ऑब्वियसली इस मामले को आसानी से निपटने नहीं देगा। इस टाइम पे जॉन के दिमाग में एक तेज गर्जना आती है, जैसे कि उसे चक्कर सा आ रहा हो, और जॉन को तेज पेन होता है। ऐसा लग रहा होता है कि जूची की सोल वास्तव में इंजर्ड हो चुकी है। साथ ही जॉन को महसूस होता है कि उसका कॉन्टैक्ट उससे कट रहा है, लेकिन जॉन अभी महसूस कर सकता था कि वास्तव में उसकी सोल को कितनी बुरी तरीके से टॉर्चर किया जा रहा है, और वो सोल में होने वाला दर्द जॉन अपनी सोल में चुभने वाले दर्द से महसूस कर सकता था। जॉन के चेहरे के इंप्रेशन कई गुना ज्यादा दर्दनाक होते हैं और उससे आने वाला गुस्सा उससे भी ज्यादा भयानक। जिसके बाद जॉन धीरे धीरे अपनी सोल में उठने वाले इस झुनझुनी वाले दर्द को शांत करता है तो उसे महसूस हुआ कि उसका हाथ अचानक से फट गया है और अचानक ही उसमें एज्योर जेड सुयू दिखाई देता है, जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है तीन बैठकें हो चुकी हैं और ये चौथी है। हर बैठक के नीचे जो टाइम है वो कभी भी फिक्स नहीं। जिसके बाद सुई जुट को देखते हुए जॉन की जो सोल होती है उसमें गायब हो जाती है। जिसके बाद एक अजीब सी फीलिंग और लाइट से ग्लो होते हुए जोयान नंबर नाइन वाले फ्लोर पर दिखाई देता है। हालांकि जोयान जैसे इंटर हुआ था तो उसके पैर अभी तक उसके नंबर नाइन वाले प्लेटफॉर्म पर नहीं गिरे थे। दूसरी तरफ सैन यानी कि नंबर थ्री वो पहले से ही पहुंच चुका होता है और जॉन को आता हुआ देखकर वो तुरंत ही कहता है अरे नंबर नाइन, तुम इतनी जल्दी यहाँ पर आ गए, ऐसा लगता है कि तुम भी मेरी तरह बिल्कुल आज़ाद और फ्री बंदे हो। जैसे ही थ्री की आवाज़ आती है जॉन एकदम शांत रहता है और तुरंत ही कहता है ठीक है, मैं तो बस पिल को रिफाइन कर रहा था एकांत में और इस टाइम पे अचानक ही इनविटेशन आ गया, तो मैंने सोचा कि मैं इसे भी अटेंड कर लेता हूँ। यहाँ पे जॉन ने आंसर दिया होता है और जब दोनों बात कर रहे होते हैं तो सी की जो ऐसी और फिगर होती है वो धीरे धीरे स्टोन पिलर पर आती है। वो तुरंत ही कहती है अरे तुम दोनों यहाँ पे इतनी जल्दी आ गए। हालांकि उसके पिछले प्रदर्शन को देखते हुए उससे कोई भी फीलिंग या ऑरा नहीं निकल रहा था, लेकिन ऐसा लग रहा था कि सी का मूड वास्तव में काफी अच्छा है। साथ ही साथ सी के अपेयर होने के बाद जॉन ने कुछ भी नहीं कहा होता, बल्कि एकदम चुप होता है और सी ने जानबूझकर बातचीत के लिए जो यान की तलाश नहीं की होती। तभी जॉन कहता वास्तव में हालांकि ये लड़की काफी ज़्यादा पागल है, लेकिन ऐसी सिचुएशन में काफी ज़्यादा थॉटफुल और होशियार लगती है, जहाँ ये कभी भी कोई भी उल्टा सीधा काम नहीं करती। उसके तुरंत बाद एक के बाद एक सभी प्लेटफॉर्म पे एज्योर फिगर्स दिखाई देने लगती है। जॉन ने विशेष तौर पर ध्यान दिया होता है तो जॉन ने देखा था कि नंबर टू हमास हमेशा से आखिरी टाइम पे दिखाई देता था और सबसे पहले जाता था, लेकिन इस बार जो नंबर सिक्स था वो आखिरी बार दिखाई दिया होता है। जिसके बाद जॉन धीमी आवाज में कहता है जो कियान ताई। साथ ही उसकी जो खूनी फिगर होती है एकदम मेमोरी में तरोताजा होती है। हालांकि भले ये एक हिडन टेक्निक के साथ अपीयर हुई हो, लेकिन उसकी ताकत अभी भी काफी भयानक थी, जिसने जो यान को भी इंजर्ड कर दिया था, यानी कि डरा दिया था। जबकि जोयान के पास उस टाइम पे एंसेस्टर रियलम का ओरिजिन गॉड था। जोयान को लाइफ और डेथ का एक स्ट्रॉन्ग खतरा महसूस हुआ था, इसलिए जॉन मदद नहीं कर सका होता। लेकिन ताइक्सू के पास्ट एम्परर जू कियान ताई के बारे में सोच रहा होता है, तभी अचानक एक आवाज आती है, हर कोई यहाँ पर है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस टाइम बीत चुका है और मैंने सभी को बातचीत करने के लिए इकट्ठा किया है। ऑब्वियसली यहाँ पे इस ग्रुप को लीड कर रहा था। साथ ही यहाँ पे ये सभी लोग शतरंज के खेल के मोहरे जैसे हैं जो एक दूसरे की असली आइडेंटिटी जानते हैं। वो बहुत कम लोग हैं। बेशक इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि जॉन यहाँ पे इकलौता पर्सन है जो कि इनकी रियल आइडेंटिटी नहीं जानता। आखिरकार जॉन यहाँ पे काफी लॉन्ग टाइम के बाद यहाँ आने वाला आखिरी पर्सन था, इसीलिए उसके बारे में या यहाँ के बारे में जॉन को बहुत कुछ कम पता होगा। साथ ही बिल्कुल भी जानकारी ना होना इम्पॉसिबल है। तभी नंबर वन तुरंत ही कहता है, यानी कि ई, इस टाइम के दौरान मैं बस उस ब्लैक शैडो के निशानों को फॉलो कर रहा हूँ और उसके बारे में और इन्फॉर्मेशन गैदर कर रहा हूँ। मैं आपको कुछ बता सकता हूँ, लेकिन इस टाइम के दौरान क्या आप में से किसी ने उस ब्लैक शैडो को ढूंढा? मैंने उनमें से एक ब्लैक शैडो को मार डाला है। ई इनमें से बोलने वाला सबसे पहला पर्सन था और जैसे ही उसके वर्ड सामने आते माहौल अचानक ही शांत हो गया होता है। साथ ही जब ये बोलता है कि क्या आपके पास कोई सुराग है, तो इस टाइम पे सभी लोग एक दूसरे को देखते हैं। साथ ही एक दूसरे का टॉपिक उठाने के बाद किसी ने भी एक भी वर्ड में उत्तर नहीं दिया होता। तभी नंबर टू कहता है, हाँ मुझे कुछ सुराग मिले, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग ये अंदाजा अभी भी अलग था। उस ब्लैक शैडो की कोई भी फिजिकल बॉडी नहीं, वो बस एक सोल है, लेकिन वो कोई सोल की मेमोरी या थॉट या सोल क्लस्टर नहीं है, यहाँ तक कि सोल भी नहीं है। मैंने पहले तो सोचा था कि मैं एक स्पिरिट को खोज रहा हूँ, लेकिन क्योंकि ये सोल और स्पिरिट नहीं है तो मैं ऑब्वियसली उसे आसानी से खोज नहीं सकता। यहाँ तक कि मुझे ऐसा लगता है कि उन शैडोज के पीछे का जो ओरिजिन है वो मेरी लिमिट और सीमा के पार हो गया है।
ऐसा लगता है कि ये शैडोज रेशम के थ्रेड के द्वारा कंट्रोल की जा रही हैं और इन ब्लैक शैडोज को कंट्रोल करने वाला कोई पर्सन है जो हर एक बर्ड में कैयोस क्रिएट करना चाहता है। यहाँ तक कि ये केवल नाइन बर्ड्स में ही दिखाई नहीं दे रही, बल्कि ये काफ़ी पावरफुल सब वर्ल्ड्स में भी अपेयर हो रही हैं और वहाँ पे भी कैयोस क्रिएट किया जा रहा है, जिससे हर एक वर्ल्ड में जो संघर्ष है वो काफ़ी ज़्यादा तेज हो चुके हैं। यहाँ तक कि भले ही मैं उनका पीछा भी कर रहा हूँ, मैं उन्हें रोक नहीं सकता। एर के बोलने के बाद ये जो यांग तियानजून था जिसे उसने देखा था। साथ ही जब वो शैडो जियान के सामने अपेयर हुई थी तो जियान को लगा था कि इस शैडो और इसके ऑरे के सामने तो हर एक चीज बिल्कुल चींटी की तरह है। उसका ऑरा और बिहेवियर दोनों ही अनबीटेबल होते हैं। लेकिन इस टाइम पे कैयोस गॉड रियलम में एर उतना ज्यादा एरोगेंट या ईगोइस्टिक नहीं दिख रहा होता, क्योंकि इसका मेन रीजन ये है कि chaos demon realm, chaos god realm के अंदर कोई भी नहीं जानता कि कौन कितना स्ट्रांग है। सभी का मानना यही है कि सभी लोग हिडन ड्रैगन्स और क्राउचिंग टाइगर्स हैं जो अपने आप में अपने प्लेसेस में अपने अपने वर्ल्ड में एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन होल्ड करते हैं। यहाँ तक कि दूसरा पर्सन कभी भी यह नहीं सोचेगा कि किसी की पावर यहाँ पे वीक हो सकती है। और क्योंकि नाइन हेवन गॉड रियलम में एर का सम्मान और रिस्पेक्ट की जाती है, क्योंकि वो अपने वर्ल्ड में काफी फेमस और पावरफुल है, इसीलिए उसे भी यकीन है कि बाकी के लोगों की भी वही पोजीशन होगी। साथ ही भले ही यहाँ पे अगर किसी के पास पावरफुल पावर ना भी हो तो भी उनके पास इतनी पावर तो होगी ही कि वो अपने वर्ल्ड को कंट्रोल कर सकते हैं। तो क्या ये अपनी पावर को रिप्रेजेंट करने के लिए एक सही तरीका नहीं था? तभी वो तुरंत ही कहता है, इन ब्लैक एजोर फिगर्स के पास कुछ भी नहीं है। साथ ही इन्हें लीड करने वाले किसी पर्सन के पास उसे जानने का कोई तरीका भी नहीं, हम उसे नहीं जान सकते। ये शैडोज केवल एक खाल हैं, इन्हें पकड़ने या मारने का कोई इफेक्ट नहीं, क्योंकि अगर हम इन्हें मार भी देंगे तो वो एक और डेमन पपेट या शैडो पपेट रिफाइन कर लेंगे या बना लेंगे। साथ ही कैओस गॉड रियलम के दायरे की पावर उन्हें हिला सकती है, लेकिन इस कैओस गॉड रियलम में उन सभी की शकल एक जैसी है और वो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग बैठकों में काम करते हैं, इसलिए उन्हें जानना और उसके बारे में समझना मुश्किल है। लेकिन एक चीज बिल्कुल वैसी ही है, वास्तव में कैओस गॉड रियलम के हर एक पर्सन को रियल वर्ल्ड में एक पर्सन होना चाहिए, चाहे वो ह्यूमन हो, मॉन्स्टर हो, गॉड हो, वे सभी मौजूद हैं। इसलिए इस मेन चीज को अभी भी सॉल्व किया जा सकता है। हालांकि यहाँ पे जितने लोग भी होते हैं वो सभी लोग एजोर फिगर से ढके हुए होते हैं और जब तक कोई भी अपनी आइडेंटिटी को रिवील नहीं करता किसी के बारे में कुछ भी जानना इम्पॉसिबल था और यही रीजन और रूल हर किसी के ऊपर अप्लाई था। इसीलिए कोई भी ये नहीं जान सकता था कि कैओस गॉड रियलम के अंदर कौन भेड़िया है और कौन इंसान, कौन अच्छा है और कौन बुरा। तभी तुरंत ही कहता है, ये मामला थोड़ा मुश्किल हो सकता है, हम इसकी जांच जारी रख सकते हैं या नहीं, लेकिन मुझे डर है कि हम सभी को अपना सबसे बेस्ट करने की जरूरत है। सॉरी एर कहता है। साथ ही उसकी आवाज एकदम नॉन कमिटेड होती है।
आखिरकार उसने जुयांग तियानजून को देखा था, साथ ही उसके कैरेक्टर के अकॉर्डिंग ऐसा लगता है जैसे वास्तव में वो उन लोगों का पता लगाना चाहता है जो इस दुनिया को परेशान कर रहे हैं। लेकिन वर्ड्स गिरने के बाद यहाँ पे उपस्थित किसी ने भी किसी का सपोर्ट नहीं किया, लेकिन किसी ने किसी से आपत्ति भी नहीं दिखाई, बल्कि सभी लोग चुप रहते हैं। आखिरकार इस तरीके की बात पे ना ही कोई एग्री होने की हिम्मत करता, ना ही डिसएग्री होकर अपने आप को रिबेल। साथ ही ने अभी तक कुछ भी नहीं कहा होता, ये केवल इन सभी लोगों को देख रहा होता है क्योंकि वो एक आयोजक है जो सभी लोगों को मीटिंग में इनवाइट करता है, इसीलिए जब तक जरूरी ना हो वो इस मीटिंग में कभी भी इंटरफेयर नहीं करता। तभी अचानक एक आवाज आती है, वेस्टर्न हेवन मिस्टीरियस वर्ल्ड में अभी भी कोई भी ब्लैक शैडो नहीं पाई गई। साथ ही अब तक वेस्टर्न हेवन मिस्टीरियस वर्ल्ड में कोई भी बड़ा और विशेष विवाद नहीं हुआ है और हमारी जो दुनिया है अभी काफी हद तक शांतिपूर्ण है। साथ ही अदर वर्ल्ड से कुछ और लोग और कुछ कम रिसोर्सेस है जो कि आए हुए हैं, लेकिन वो सभी लोग भी काफी शांत हैं। नंबर टू के बाद नंबर थ्री यहाँ पे बता रहा होता है क्योंकि सभी को एक दूसरे के वर्ल्ड्स को पहले ही रिवील कर दिया गया था, तो वो यहाँ पे इस चीजों को छिपाने के बारे में बिल्कुल भी क्यूरियस नहीं थे क्योंकि सभी को पता है कि वो किस वर्ल्ड से बिलोंग करते हैं, इसीलिए इन्फॉर्मेशन साझा करना ज्यादा अच्छा था। साथ ही सैन तुरंत ही कहता है, मैं आप सभी को सलाह देना चाहूंगा कि वेस्टर्न हेवन मिस्टीरियस रियलम अभी भी काफी सावधान है और वो किसी को भी उसे जलाने नहीं देगा। साथ ही सैन के जो वर्ड होते हैं वो एकदम किसी शरारती लड़की की तरह बचकाने लग रहे होते हैं, लेकिन इस टाइम पे उसके जो वर्ड थे वो काफी ज्यादा सीरियस होते हैं और यहाँ उपस्थित सभी लोगों को एक चेतावनी जैसे लग रहे होते हैं। जिसके बाद सी कहती है मोर्टल मॉन्स्टर एशियंट वर्ल्ड की सिचुएशन बहुत खराब है, काफी हाई क्वांटिटी में अटैक्स हुए हैं और दुनिया धीरे धीरे अनबैलेंस हो रही है। अगर ये कट अगर ये कंटिन्यू रहता है तो डिस्ट्रैक्शन केवल थोड़े टाइम की बात होगी। हालांकि कोई है जो कि मुसीबत के टाइम पर अगर इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियंट वर्ल्ड की मदद करने आता है तो हम भी उसकी मदद को कभी नहीं भूलेंगे और इस कठिन टाइम से निकलने के बाद हम हर एक पॉसिबल मदद उसके लिए जरूर पहुंचाएंगे। दूसरी तरफ सी ने जब यह बोला हुआ होता है तो जियान यहाँ पे काफी अजीब तरीके से रिएक्ट करता है क्योंकि ऐसा लग रहा था जैसे इस टाइम पे वो जिस सी को देख रहा हो वो एकदम अलग हो, सीरियस, मैच्योर और एक स्ट्रॉन्ग लड़की, उस लड़की से एकदम अलग जो कि पागल, बेपरवाह और अपनी डिजायर्स को फॉलो करने के लिए उल्टा सीधा काम करती रहती है। हालांकि उस टाइम पे जॉन को लग रहा था कि उसने एक गलत पर्सन को रिकॉग्नाइज किया। तभी अचानक एयर कहता है, नंबर फोर, मेरा ज्यूटियान डिवाइन रियलम आपकी मदद जरूर करेगा, लेकिन इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियंट वर्ल्ड की मदद के लिए वो केवल आपके अनबैलेंस हो चुके वर्ल्ड को बैलेंस करने में आपकी मदद कर सकता है। दोस्तों जॉन को उम्मीद नहीं थी कि एयर वास्तव में यहाँ पे बोलेगा। जिसके बाद जॉन उस टाइम पे युआन को याद करता है और वो दो बर्ड याद करता है जो यांग तियानजून को जिसने डरा दिया था। साथ ही जॉन को उम्मीद नहीं थी कि वास्तव में यहाँ पे मदद के लिए तैयार होगा। तभी सी तुरंत ही कहती है, धन्यवाद इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियंट वर्ल्ड आपकी इस बात को कभी भी नहीं भूलेगा। तभी अचानक आवाज आती है, number four, mountain sea world भी उन सभी की मदद के लिए तैयार है। हम जितना ज्यादा पॉसिबल हो सके या हमारी जितनी स्ट्रेंथ होगी आपकी मदद करने के लिए जरूर आएंगे। लेकिन हमारे यहाँ जो सिविल वॉर है वो और भी ज्यादा सीरियस होती जा रही है। साथ ही काफी ज्यादा बड़े पैमाने पर नरसंहार भी हुआ है, यहाँ तक कि हजारों हजारों नस्लें तबाह हो गई हैं। हालांकि अभी ये सिचुएशन इतनी सीरियस नहीं, लेकिन इस चीज को देख तो ऐसा लग रहा है कि अगर ये ऐसे ही कैओस कंटिन्यू रहा तो सभी ट्राइब्स आपस में लड़ मिड़ कर ही खत्म हो जाएंगी और तबाह हो जाएंगी। यहाँ पे बू भी काफी ज्यादा हेल्पलेस महसूस कर रहा होता है। ये सुनने के बाद किसी मदद मांग रही है, बू केवल इतना ही कह पाया था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये यूजफुल था या नहीं, हर किसी के पास अपने वर्ल्ड की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी। अगर वो मदद कर सकते हैं तो ये उम्मीद की एक किरण है जिससे उनकी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन का एक रास्ता खोजा जा सकता है। तभी यार फिर कहता है, नंबर फाइव चिंता मत करो, हम आपके प्लेनेट में शांति बनाने के लिए और मदद करने के लिए लोगों को जरूर भेजेंगे जो इस झगड़े को कुछ हद तक कम कर सकते हैं। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है, बहुत बहुत धन्यवाद, हम और हमारा वर्ल्ड आपके इस एहसान को नहीं भूलेगा। जिसके बाद अचानक आवाज आती है, सेनेक्सी वर्ल्ड पर ताइक्सू अटैक कर रहा है और वो सेनेक्सी के रिसोर्सेज को लूटने के अपने तरीकों का इस्तेमाल कर रहा है, जो कि एकदम पनिशमेंट का हकदार है। हर कोई को इस तरीके के बिहेवियर को रोकने के लिए मदद करनी चाहिए। मुझे उम्मीद है कि हर कोई सेनेक्सी की मदद के लिए तैयार होगा। ल्यू की बात ने तो जोयान को भी चौंका दिया होता है, क्योंकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ल्यू कहाँ से बिलोंग करता है। जॉन को उम्मीद नहीं थी कि वो वास्तव में ऐसा कोई comment करेगा। आखिरकार जॉन को पता था कि ल्यू ताइक्सू वर्ल्ड का पास्ट एम्परर चूकियान ताई है। ई ने जॉन को यह बताया था और अगर ई ने उसे यह नहीं बताया होता तो इस समय आप क्या कहा। जॉन इसके बारे में सोचता कि लियो वास्तव में सेनेक्सी का ही मेंबर है। जॉन तुरंत ही कहता क्या ये चाले चल रहा है। जॉन की आंखों के सामने अंधेरा छा गया होता है और दिमाग थोड़ा सा हिल गया होता है, क्योंकि वो नॉर्मल वर्ड्स के साथ वास्तव में सेनेक्सी के लिए मदद मांग रहा था, जो कि ताइक्सू के लिए ही एक बड़ा नुकसान होगा। जॉन तुरंत ही कहता है, जूकियान ताई, आखिरकार तुम वास्तव में करना क्या चाहते हो? तो चलो गाइस, इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करते हैं और नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि जूकियान ताई आखिरकार करना क्या चाहता है। जो भी करना चाहता है कल पता चलेगा। तो good night family, bye bye.